नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे आपके घर का bijli bill कैसे कम हो। सर्दी का मौसम समाप्त हुआ नहीं कि सूरज देवता आग उगलने लगे हैं। इस बार Holi के त्यौहार से पहले से ही गर्मी अपना रूप दिखाने लगा है। लोगों ने अपने घर के पंखे और कूलर को साफ करना शुरू कर दिया है, क्योंकि गर्मी का सितम अब लगातार बढ़ता ही जा रहा है। पिछली बार की गर्मी में जितना कूलर और पंखा कम हवा दे रहा था, वे इस बार जल्द से कूलर और पंखा को ठीक कर लें। साथ ही अगर आपके घर में AC है तो उसे भी गर्मी आने से पहले सर्विस ज़रूर करवा लें। अगर आपका पंखा कूलर कम हवा दे रहा है तो आज हम आपको ऐसे tricks बताएंगे जिससे कि उसकी रफ्तार में तेज़ी आ जाएगी और बिल भी कम हो जाएगा। अगर आपको यह लग रहा है कि पिछले साल हमारा पंखा या फिर कूलर कम हवा दे रहा था तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब आप बिना किसी इलेक्ट्रीशियन के खुद ही अपने पंखे की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको पैसे खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको हम ऐसे tricks बताएंगे जिससे कि आपके पंखे की रफ्तार तो बढ़ ही जाएगी, साथ ही साथ आपका बिजली का बिल भी कम हो जाएगा। इलेक्ट्रीशियन की माने तो पंखा कम दाब उत्पन्न करते हुए हवा को प्रवाहित करता है। पंखे की यह प्रक्रिया हवा को काटने और उसे एक दिशा में प्रवाहित करता है। बता दें कि यह हवा को एक दिशा में प्रवाहित करने का कार्य करती है। आपको यह भी बता दें कि यही वह कारण है कि पंखे के ब्लेड के आगे का हिस्सा नुकीला और घुमावदार होता है, जिसके कारण हवा की रफ्तार बढ़ जाती है। लेकिन लंबे समय तक बंद रहने के कारण, यानी कि पंखे के लंबे समय तक बंद रहने के कारण उसके आगे वाले हिस्से पर धूल और मिट्टी जम जाने के कारण पंखा भारी हो जाता है। इस कारण से पंखे को हवा काटने में काफ़ी परेशानी होती है और पंखे की मोटर पर लोड भी बढ़ जाता है। इसी कारण से पंखे की रफ्तार धीमी हो जाती है। पंखे पर लोड बढ़ने के कारण बिजली की खपत बढ़ जाती है, जिससे एक तो पंखे की रफ्तार कम होगी और वहीं दूसरा आपका बिजली का बिल भी बढ़ जाएगा। बता दें कि पंखे की यह थ्योरी लगभग सभी तरह के पंखों पर काम करता है, चाहे वह छत का पंखा हो या फिर टेबल फैन या फिर कूलर हो, फिर ब्लोअर हो। पंखे की रफ्तार इन्हीं कारणों से कम होती है। पंखे की रफ्तार को बढ़ाना है तो सबसे पहले आपको पंखे के ब्लेड के आगे वाले हिस्से को साफ करना होगा। साफ करने के लिए आपको एक गीले कपड़े से उसको साफ करना है, जिससे कि ब्लेड पर भार कम पड़े। दबाव ज़्यादा होने के कारण कई बार ब्लेड मुड़ भी जाता है, जिसके कारण पंखे के ब्लेड का अलाइनमेंट खराब हो जाता है। अगर आपके पंखे का ब्लेड साफ हो गया है तो आप देखेंगे कि उस पंखे की रफ्तार बढ़ जाएगी। इसका सीधा सा मतलब यह हुआ कि पंखे पर मोटर के ऊपर जो मिट्टी और धूल कण का दबाव था वो कम हुआ है, जिससे कि रफ्तार में बढ़ोतरी हुई है और बिजली का बिल भी कम हुआ है। तो यह एक आसान तरीका है जिससे कि आप अपने पंखे की सर्विसिंग कर सकते हैं। एक तरह से कह लें कि और आप अपना बिजली बिल बचा सकते हैं और साथ ही साथ अपने पंखे की रफ्तार को बढ़ा सकते हैं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।